इप्तिदा है रबेचलिए के बाबरकत नाम से जो दिलों के बेरत को उचानता है देखती हैं को और संते का नो कुछ अन्यक्त पर लाब का सलाव का शें उमीद करता हूँ दोस्तों आपको शें अन्यक्त पर लाब का शें लाब का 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 शें तानक्त पर लाब का शें लाब का शें झाल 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 कि इस कन्फीजन का शिकार है कि कुछ लोग कहते हैं कि सब्सक्राइब कर सकते हैं कि सब्सक्राइब कर सकते हैं इंशाल आप मुतमन होगे और दूसरा क्वेस्टन वो कहते हैं कि जो मस्टर जिनोंने में मसी की हुई हैं आपने चाहे बियस की हुई है या आपने आपने में मसी की हुई है आप कर सकते हैं दूनों में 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 म अच्छा आप बाता दिये के MS और M-Phil के दिर्मेंट डिफरेंस क्या है मेरे भाई कोई खास डिफरेंस नहीं है एक चीज के ही दो नाव है यह पीछे आप मेरे दर्मादा देख रहे हैं इसको आप दर्मादा कहले चैसको गेट कहले जब हुआ मुझाबी में खेले तो यह वही चीज है अब इन मेरे डिफरेंस क्या है इनको दो मुद्लिफ नाम क्यों दिये गए हैं वो भी इंशाला मैं आपको बताता हूँ आप मेरे साथ रहेंगे मैं आप पड़ी इंशाला के साथ इंशाला है आप शेयर करने की कोश्र करन होता जो यह है कि एम फिल जो है वो थोड़ा से ज्यादा टाइम कंजियूमिंग डिगरी है जो कि पहले जमाने में तो इतना नहीं था लोगों के पास टाइंग होता था तो वो एम फिल कर लेते थे एम फिल के अंदर दो समेस्टर का अमोमन कोर्स वर्क गूता है जो आपको कलासिस लेनी पूरती है यूनिवरस्टी जिसमें आप कर रहा हैं दो समेस्टर का आप करेंगे कोर्स वर्क उसके बाद आपने करनी है रिसर्च वो रिसर्च आप अपने घर बैठके एक तूटर पर लेपटाप पर भी कर सकते हैं लेकिन जो रिसर्च का असंत्री का इकार है जो आपका टापिक है आपने फिर्म में जाना है इसके मतलिक रिसर्च करनी है, शभाय दिशर्च करने हैं, इंट्रव्यूस कंड़क्ट करने हैं, सारा कुछ करना है, ये बात दूसरी तरह जाएगी, तो अपने क्वेश्चन पे रहने की कोशिश करूँगा, क्या मैं बैस कर निशाजी जाएंफिल, तो अगर आप ये पास् क्योंकि आपके अंदर अना नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो आप सुपरवाइजर रखते हैं, बहुत ज्यादा नखरे करते हैं, समझने जाएं तूसरी पात नखरों के लावां के पास टूबर्स होते हैं, काफी ज्यादा हैं, तो उन्होंने हर एक कुछ उपे गईड करन होता है, तो इस ही है वह इत्रा टाइम नहीं दे पाते हैं, उन्होंकि गवर्मन्ट ज्याब्स भी अम्होन होती है उन्होंने भुप्रावीर्यू करने होती है, उसके साहता उनके पास जिए सब्स् physician क्यों का थी और जिशार्च के लिए आते हो, ऐसा भिलिपल not. तो इसलिए अपरोव करके वो उनको अपर सुपरवाइश रख सकते हैं तो इसलिए हो जासे वाले लोग वह भी सुपरवाइश रख लेते हैं तो तो मेरे भाई अगर आपके पास यह चीजे हैं पैसा सफॉरश अपरोव जाजिस सब्चेक्ट में आप एंफिल करने लगे हैं उस सब्चेक्ट का आपको ड़क्टर अजी रिस्तेदार वागे फ्यूजोस कोई करीबी है तो आप ऐसा करने का फैदा क्यों पर अगर इतनी सर्दद दिलेनी है तो सिर्दद आपस करने है और जान चोजए है ऐसा क्यों जिए इसलिए के अगर आप आगे पेएड़डी करना जाते हैं कि वहती है किसी किसी सी एल अपिनिता जाता सबका होता है स्टार्ट के अंदर कि मैं पेएड़डी करोगा और अग्र आपका इराधा रखते हैं अभी जंग है तो आप एम-फिल कर ले हुझ से साथ तो आपक तो यह वैसे पिल नाजिक तो नहीं पर दिक तो नहीं होती है तो मेरे भाई अपर आप अपर कर लगा तो यूवरस्टी जी अब्जेक्शन नहीं ला सब्दी कि आपके पास पर जो कि पहरे से रिसर्च में जोद लेए आप रिसर्च नहीं की हुई तो हम इसलिए आपको ब्रक गजिए और केंड़ भाई यूवरस्टी दिजए जो मेरी तरह पेचारे है जिनका आगे पीजे कोही है तो इसमें क्या होता है उसमें आपकी मुकंबर तार पर खिलासिस होती है कोही रिसर्च वर्क आपको नहीं करना पड़ा है यह बाद मुरस्टीज में आपको यह ट्रेट आ चुका है, थोड़ा सी कोई रिसर्च होती है, कोई एक-दो पीज़ की, तर्स-पंदरा पीज़ की, वो छोड़ा से टाफित देते हैं, ताक कि अगर आप कभी पीज़ी में दाखला करें तो आपको यह उडिया होती रिसर्च करते हैं, उसका कोई इशू नहीं होता है, तो मैं उन शिटुअर्ट्स को, यह जो मेरे भाई हैं, जो किसी जाप करते हैं, जिनके पहसे पासे बनावर नहीं है जो आपने अनामें दिया है, कि असपर मेंपर तया है, कि अपना एंभिज को इन आ पीज़ साहते हैं, अगर आप कुछ करते हैं कि हमने अमस कर ली ठीक है अगर आप आगी प्येश्डी करनी हो और अब्जेक्शन लगा देश्टी कि आप नहीं की हुई तो आपको हम दाख लाणी देते हैं उसका भी एक सेलूशन है जब भी आपका प्येश्डी कर सकते हैं एमस की डिग्री पर ही आपने जस्ट रिसार्च की ट्यूज चिस्टी में आपने एमस की हुई है उसी उन्वेश्टी के सिर्व कंटक्ट करें आप रिसार्च की ड्यूज जमा करा हैं आपको उन्वेस्टी सुपरवैजर करेंगी अगर आप अपना कोई सुपरवैजर रखना चाहते हैं तो उन्वेस्टी आपको खुशी से इजादब देंगे उसके विलेश्टी के पास इतने डाक्टर्स नहीं होते हैं जितने स्टूडर्स होते हैं अमोमन एक डाक्रस आप जोते हैं वो मैक्सिम्म पर्टी से स्टूडर्स को रिस्टर्स नहीं होते हैं तो वो खुशी से आपको जासब देंगे थे हैं कि आप अपनी मर्जीक का सुपरवैजर रख लें तो आप पीर डी में इस तरह से अभी आडिमीशन दे सकते हैं जो गवर्मेंट जापोटर्स हैं उनके लिए मेरा मश्वरा चाह पर करनी बीए सबसे पहले आप मैसरे डिगरी अपना लूंस लगवाएं एंफिल आप तीन सर लगें चार साल लगें जितनी दगें आपको लोंस कमस कम मिलता रहेगा अगर आप रेंट तो लोंस आपको तब तक नहीं मिलता जब तक आप का वाईब आप फीसेज डिफरें लिए बाई जो गर्रमन जाग रहे हैं वो आर मस कर लें मैसे की डिग्री लेकर अपने लाउस लोगाने भीरा कर नंका शोक है तो मुंधियर करें अपने रिसर्च करें जब रिसर्च कंप्रीट हो जाए तो वो मुंध की डिग्री आपको करना पढ़ेगी जमाविद एप्लिकेशन एक निर्वस्टी के तुरू है चीजी से तो वह मैस की डिग्री आपकी हो जाएगी समट उसके पाद आपको मिलेगी एंफिल की डिग्री तो मैं उमीद करता हूँ कि MS और अंफिल के तुरू काउन लोग कर सकते हैं कि नुग करनी चाहिए क्या बनिफेट्स हैं क्या से इडिफेट्स हैं एंफिल और MS के डिग्रेंस हैं एंफिल बेतर हैं जा MS बेतर हैं किनों के लिए MS बेतर हैं किनों के लिए MS बेतर हैं किनों के तो सारे सवालों के जवाब मिल चुके होगे अगर आपको फिर भी कोई कन्फीजन है तो कमेंट सेक्षन है आपके लिए हैं मेरे भाई आप अपना कमेंट पोस्ट करें मैं आपको रिप्लाइ करता हूँगा अगर ज्यादा क्वेस्टन होए आपका मसला नंबा हुआ तो इस प्रेस पेशल आप लोगों के लिए मैं एक वेड़ी उना हुगा तो इंशालला मैं आपको हर सवान के जवाब देने की दोशिश करूँगा और वो इंशालला अथेंटिक होगा आपको मिलेगा तो दोस्तों इन दुआओं के साथ कि आला आपको हमेशा कुछ रखे मुझे भी अपनी दुआओं में जयात रखे गया आप तुझे इतना सारा प्यार अलाहाफिज